नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Silver MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने Silver MCX का चार्ट है, जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और पिछले पूरे हफ्ते हमने जिस तरीके का एक सेशन देखा है, उसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में कौन से प्राइस लेवल हमारे लिए सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम कर सकते हैं और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Silver MCX का चार्ट। दोस्तों, आ, कल जिस तरीके का हमने सेशन देखा, मार्केट में एक गैप डाउन ओपनिंग और उसके बाद से मार्केट ने बिल्कुल स्टार्टिंग से ही एक सेलिंग प्रेशर फेस किया, जिसमें नीचे के लेवल्स टच होने शुरू हो गए और मार्केट थोड़ा सा उस रेंज को मार्केट ने इवनिंग सेशन के भी बाद तक कंटिन्यू रखा। बहुत टाइम तक मार्केट इसी रेंज में ट्रेड करता रहा। इवनिंग सेशन के थोड़ा सा बाद से इसमें एक करेक्शन आनी शुरू हुई, काफ़ी नीचे के लेवल्स हमने देखे और वहाँ से फिर बिल्कुल एंड में एक थोड़ी सी रिकवरी लास्ट के दस पंद्रह मिनट में मार्केट ने थोड़ी सी रिकवरी दिखाई अपने लोएस्ट लेवल से और मार्केट क्लोज हो गया। इससे पहले का जो सेशन था, सेलिंग प्रेशर उसमें भी बना हुआ था, अपसाइड कहीं नहीं है। देखिए, सिल्वर में अपसाइड नहीं है, लगातार हम नीचे का एक नीचे के लिए एक सेलिंग प्रेशर देख रहे हैं। इसमें सिर्फ एक चीज़ है कि अभी सिल्वर धीरे धीरे एक गिरने की तरफ कंटिन्यू कर रही है। जब तक CrudeOil ने अपने आप को एक अपर रेंज में स्टेबल किया हुआ है, होल्ड किया हुआ है प्राइसेस को, तब तक सिल्वर में भी एक बड़ी गिरावट अभी हम नहीं देख रहे हैं। बड़ी गिरावट इसमें CrudeOil में एक थोड़ी सी करेक्शन आएगी, सिल्वर में भी करेक्शन स्टार्ट होनी शुरू हो जाएगी। यहाँ पर आ, अभी कल हमने देखा मार्केट की एक्सपायरी थी। एक ये और बड़ा कारण है कि सिल्वर में जो एक्सपायरी की जो सेटलमेंट हुई है वो काफ़ी ऊपर के लेवल्स पे हुई है। मतलब अगर हम गोल्ड से कंपेयर करें, गोल्ड में बिल्कुल अपने लोएस्ट पॉइंट पर अभी ट्रेड कर रहा है, एक्सपायरी नहीं है खैर उसमें कॉन्ट्रैक्ट की, पर फिर भी वो एक काफ़ी नीचे के लेवल पे ट्रेड कर रहा है। सिल्वर में वहीं हम देखें तो बिल्कुल ऊपर तो नहीं है, पर नीचे के लेवल से काफ़ी ज़्यादा ऊपर है। जो इसमें एक रेंज बनी हुई थी नीचे में सिक्सटी फाइव थाउजेंड के आसपास की, उससे काफ़ी ऊपर अभी इसमें ट्रेडिंग चल रही है। कॉन्ट्रैक्ट रोल ओवर कर चुके हैं कई ट्रेडर्स, कई ने एग्जिट कर लिया कि सिल्वर में कुछ समझ नहीं आ रहा क्या करें क्या ना करें। आ, तो उन्हीं चीज़ों को थोड़ा सा समझने के लिए हम बात कर रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं लेवल्स को। डाउन ट्रेंड है, तेज़ी कहीं भी नहीं है, मार्केट में धीरे धीरे मार्केट जो है वो नीचे की तरफ ही जा रहा है। ठीक है, थोड़ा सा आगे चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि क्या हमें ट्रेंड नज़र आ रहा है। यहाँ अगर हम देखें तो मार्केट में एक ऊपर के प्राइसेस, नीचे आया, फिर कंसोलिडेशन, फिर ऊपर, फिर यहाँ पर, और धीरे धीरे मार्केट नीचे आना शुरू हो गया। लगातार हम देख रहे हैं कि इन लेवल्स में मार्केट ने बहुत देर तक कंसोलिडेट किया, फिर एक नीचे का व्यू बना लिया। कल के सेशन में हमने देखा मार्केट ने इस रेंज में थोड़ा सा धीरे धीरे प्राइसेस होते हैं वो ऊपर जा रहे थे, इस रेंज में बहुत टाइम तक अपने आप को रखा, नीचे ब्रेकडाउन दिखाया और प्राइसेस नीचे आ गए। 69,000 के नीचे, ये नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट की मैं बात कर रहा हूँ, मतलब अब तो वही हमारा करंट कॉन्ट्रैक्ट है, उस कॉन्ट्रैक्ट में 69,000 के नीचे के प्राइसेस हमें देखने को मिले हैं और वहाँ से थोड़ी सी करीब तीन चार सौ पॉइंट की एक रिकवरी लगभग हमें चार्ट्स पे देखने को मिली है। थोड़ा सा और आगे चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ हम देखते हैं कि क्या हमें व्यू नज़र आ रहा है। यहाँ पर हमने देखा मार्केट में सेलिंग, थोड़ा सा ऊपर, वापस ऊपर, फिर नीचे, फिर ऊपर, फिर नीचे, फिर ऊपर, और यहाँ से मार्केट नीचे की तरफ जाता हुआ। यहाँ एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने देखा रेजिस्टेंस जोन इसका बना हुआ है 72,000 के नीचे, ये सारा का सारा एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जोन है। ठीक है, इस प्राइस को जब तक अब मार्केट ब्रेक नहीं करता, मार्केट में कोई रिवर्सल नहीं आ पाएगा, और इस प्राइस को ब्रेक करेगा मार्केट या नहीं करेगा, उसमें हमें किन लेवल्स का ध्यान रखना है वो चीज़ अभी हम डिस्कस करेंगे। करंट प्राइस है sixty eight thousand nine seven nine। बार बार इसने ऊपर में एक ब्रेकआउट दिखाने की कोशिश करी, पर मार्केट ने ऊपर में ब्रेकआउट दिखाया नहीं। बार बार इस रेजिस्टेंस को मार्केट ने फेस किया, एक बैरियर इसे दिखाई दिया और वहाँ से प्राइस बार बार नीचे की तरफ आते रहे। अभी जो इसमें नीचे आए हैं प्राइसेस, हम एक चीज़ देख रहे हैं, ये lower lows, lower lows, lower lows, ये एक साइन है कि जो ट्रेंड है वो नीचे की तरफ जा रहा है। देखिए कोई अनएक्सपेक्टेड सिचुएशन हो जाए तो मार्केट बिल्कुल ऊपर भी जा सकता है, नीचे भी जा सकता है, पर फिलहाल जो चार्ट्स को देख के लग रहा है वो हर तरीके से अभी फ़िलहाल एक साइडवेज टू डाउन ट्रेंड हमें एक पैटर्न नज़र आ रहा है एक घंटे के टाइम फ्रेम पे। ठीक है, थोड़ा सा आगे चलते हैं, व्यू और थोड़ा हमारा क्लियर होगा, वहाँ हम देखते हैं। यहाँ पर अगर हम बात करें, मार्केट ने एक अपसाइड मूवमेंट दिखाई काफ़ी ऊपर के लेवल्स, फिर वहाँ से सेलिंग, फिर ऊपर, फिर यहाँ से ये जो एक पैटर्न बन रहा है, यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस, लगातार हम नीचे के तरफ इसे जाते हुए देख रहे हैं प्राइसेस को। देखिए अगर मैं बात करूं सिर्फ इसकी, तो हमें लगातार एक नीचे की तरफ एक ट्रेंड नज़र आ रहा है। ऊपर में जितनी भी स्ट्रेंथ थी सिल्वर ने वो ख़त्म कर दी है और प्राइसेस जो है नीचे की तरफ जा रहे हैं।
बाइंग तब तक बिल्कुल ना करें जब तक 72,000 का लेवल ब्रेक नहीं होता। 72,000 ब्रेक हो जाएगा, मार्केट में बहुत ज़बरदस्त तेज़ी भी आ सकती है इंट्राडे में ही, जिस दिन भी ये प्राइस ब्रेक होगा। अदरवाइज़ आपको सेलिंग की ही पोजीशन को कंटिन्यू करना चाहिए। देखिए अभी भी अगर हम सेल करते हैं तो 3000 पॉइंट तक का हमारा एक स्टॉप लॉस लेवल रहेगा इस प्राइस से भी। और कई बार तो हमें ये लगता है कि स्टॉप लॉस बहुत बड़ा है और आ, हम ये भूल जाते हैं कि कई बार हमें इंट्राडे में ही हम यहाँ पर सेल करते हैं और मार्केट ऊपर चला जाता है, या फिर हम ऊपर खरीदते हैं और मार्केट नीचे आ जाता है पाँच पाँच छः छः हज़ार पॉइंट, और उस दिन हम देखते हैं कि मुझे पाँच हज़ार पॉइंट का नुकसान हो गया। पर हम पोजिशनल वे में भी तीन हज़ार पॉइंट का एक रिस्क नहीं ले सकते। ये मैं बिल्कुल एक्सट्रीम सिचुएशन की बात कर रहा हूँ कि अगर सब कुछ हमारे अगेंस्ट है, वर्स्ट टू वर्स्ट सिनेरियो में भी हमें तीन हज़ार पॉइंट का एक लॉस लेके चलना है, जिसमें हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ट्रेंड जो है वो नीचे की तरफ है। पर इसमें एक चीज़ ज़रूर है कि मंडे की ओपनिंग आपको बेटर प्राइसेस मिल जाएंगे। तीन हज़ार तो मैं अभी कह रहा हूँ, आप सेवेंटी थाउजेंड के आसपास सेल कीजिए, आपका दो हज़ार पॉइंट का लॉस रह जाएगा। लॉस नहीं मतलब रिस्क रह जाएगा, लॉस तो होगा तो हम उसे लॉस कहेंगे, ठीक है। तो एक इस तरीके का हमें एक सिनेरियो नज़र आ रहा है जिसमें बेस्ट जो ट्रेड है वो यही है इस टाइम कि आप थोड़ा सा पोजीशन लेके चलिए। बाकी दो तीन दिन मंथली ओपनिंग के दो तीन ट्रेडिंग सेशन आपको थोड़ा सा वेट अगर करें तो और ज़्यादा अच्छा होगा कि मार्केट किस तरीके से हो सकता है। दो तीन दिन में ये अपने आप को थोड़ा सा सिक्सटी नाइन से सेवेंटी थाउजेंड के एक रेंज में कंसोलिडेट करने की कोशिश करे मार्केट, तो आप उसमें भी कंफ्यूज रह सकते हैं कि मार्केट तो नीचे गिर ही नहीं रहा, मैंने ट्रेड गलत ले लिया क्या। तो इस तरीके का एक पैटर्न हमें बनता हुआ नज़र आ सकता है। थोड़ा सा और आगे चलते हैं एक बार डेली चार्ट्स की तरफ, वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू हमें नज़र आ रहा है। डेली चार्ट्स पे अगर हम देखें तो मार्केट यहाँ से नीचे गया, यहाँ से लगातार एक अपसाइड ट्रेंड हम देख रहे हैं और वहाँ से मार्केट में कंसोलिडेशन और अभी ऊपर के लेवल से वापस नीचे आता हुआ। और यहाँ पर अगर हम देखेंगे, देखिए ये प्राइस ऊपर गए और यहाँ से एक कैंडल और इसका अगर लो ब्रेक कर दिया तो आप उसी दिन देखेंगे सिंगल डे में मार्केट और काफ़ी स्पीड से नीचे आ सकता है। आप ध्यान रखना इस चीज़ को, इस पॉइंट को जैसे ही मार्केट ब्रेक कर देगा तो मार्केट में आपको एक अच्छी गिरावट नज़र आ सकती है इंट्राडे में ही, चाहे वो नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में करे या उससे नेक्स्ट में करे। हमेशा के लिए मत समझना कि हमेशा के लिए लेवल के लिए ये लेवल है, पर अगले एक दो दिन के लिए बिल्कुल इस लेवल को आप कंसिडर करना, ठीक है। वापस चलते हैं हम एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ हम देखते हैं कि कौन से लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। देखिए यहाँ पर एक चीज़ है कि अगर कुछ भी अपसाइड आती है, सबसे पहला एक प्राइस है सेवेंटी थाउजेंड। सेवेंटी थाउजेंड अगर ब्रेक हो जाता है जिस दिन भी, हो सकता है मंडे को ही हो जाए, हो सकता है ट्यूसडे को हो, या फिर हो सकता है कि ना हो, पर अगर ये मंडे को ब्रेक हो जाता है तो मार्केट का फिर वापस इस लो को ब्रेक करना सेम डे वो थोड़ा सा मुश्किल ज़रूर हो जाएगा।
एक इतनी बड़ी रेंज को ये मार्केट फिर कंसोलिडेशन में लगा सकता है, क्योंकि ये प्राइस ब्रेक होगा, थोड़ी सी अपसाइड भी आने के फिर चांसेस हैं। हो सकता है सेवेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास तक मार्केट जाए, फिर वहाँ से एक सेलिंग प्रेशर फेस करे और नीचे की तरफ आना शुरू कर दे। इस तरीके का एक सिनेरियो बना रह सकता है। सेवेंटी थाउजेंड अभी आप नोट कीजिएगा। दूसरा लेवल है exact seventy one thousand, seventy one thousand. इस प्राइस के ब्रेक करने पर मार्केट में थोड़ी स्ट्रेंथ आ सकती है, जिसमें ये चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएंगे कि इसका जो हम प्राइस है seventy one thousand nine hundred ये भी शायद ब्रेक हो जाएगा। तो इस प्राइस के ब्रेक होने पर आप अपने सारी पोजीशन से आप एग्जिट कर लें तो ज़्यादा अच्छा है, और अगर मतलब शॉर्ट सेलिंग की है और यहाँ पर आ जाए तो आप बाइंग कर लें। Seventy one thousand nine hundred अगर ब्रेक हो जाता है तो आपको लॉन्ग पोजीशन में अपनी पोजीशन बनानी चाहिए। वो इसलिए चार बारी इसने इस बैरियर को फेस किया है और पांचवी बारी अगर ये ब्रेक होता है तो मार्केट में जंप काफ़ी अच्छा आ सकता है। इस चीज़ को आप थोड़ा सा अपने ध्यान में रखिएगा। और अब ये अब दूसरी चीज़ है कि एक्सपेक्टेशन क्या है मार्केट की। एक्सपेक्टेशन ये है कि अगले एक दो दिन मार्केट इस रेंज में कंसोलिडेट हो सकता है। आ, अगर ये कंसोलिडेट होता है और फिर मार्केट का ये वाला लो ब्रेक होता है, मतलब उन्हीं दो दिन के आसपास में ही, तो मार्केट में एक अच्छी गिरावट हम देख सकते हैं। काफ़ी नीचे के लेवल्स आपको सिल्वर में देखने को मिलेंगे। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए। एक निगेटिव साइन सिल्वर के लिए, निगेटिव साइन मतलब सिल्वर के पॉजिटिव ट्रेंड के लिए निगेटिव साइन और निगेटिव ट्रेंड के लिए पॉजिटिव साइन, मतलब नीचे गिरने के लिए एक साइन जो सपोर्ट कर रहा है वो है U S D I N R में तेज़ी। इसमें अगर ये तेज़ी इसी तरीके से ऊपर के प्राइसेस पे अगर मार्केट रुक जाता है U S D I N R का, सिल्वर में नीचे आने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। अभी तो इसने सिर्फ ये एक ही दिन में इतनी तेज़ी दिखाई है। अगर ये प्राइसेस होल्ड रहते हैं U S D I N R में तो सिल्वर में एक अच्छी गिरावट हम आने वाले दिनों में देखनी शुरू कर देंगे। तो इस तरीके का एक सिनेरियो बन रहा है। ये कुछ चीज़ें हैं जो हमें ध्यान में रखनी है। और एक और चीज़ हमारे सामने आ रही है कि सिल्वर में एटलीस्ट अप ट्रेंड तो हम स्ट्रेंथ तो बिल्कुल गायब है और जो सेलिंग प्रेशर है वो धीरे धीरे इसमें बनना शुरू हो चुका है। तो दोस्तों ये था मेरा Silver MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।